Hello guys, तो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं wavy curve method के बारे में and also we will discuss कि कैसे हम wavy curve method को यूज़ करके, wavy curve method इसको यूज़ करके कैसे हम रैशनल इनइक्वालिटीज़ सॉल्व करना सीखेंगे। ये एक ऐसा टॉपिक है which is कि ये ये मतलब ये वाला टेक्निक आप किसी भी प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं, बट the thing is कि एग्जैक्टली इसके ऊपर बेस्ड कोई प्रॉब्लम नहीं आता। ये एक मतलब एक मिडिल प्रोसीजर है जिसको यूज़ करके आप एक प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कहाँ पे कैसे यूज़ होगा, but this is a very important technique which we need to learn in order to proceed. तो क्योंकि आ, हम लोगों ने quadratic इक्वेशन से स्टार्ट किया है, सो वहाँ पे भी इसका बहुत ही यूज़ है, बट जितना <clears throat> जितना हम लोग प्रोसीड करेंगे और we will increase the number of roots, that is different types of polynomials के साथ हम लोग डील करेंगे, तब हमें पता चलेगा कि इसका कितना यूज़ है। सो wavy curve method, तो <clears throat> वैसे मतलब कॉन्सेप्ट बहुत ही ईजी है। अभी हम आ, आपको बताते हैं कि कैसे करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं उसको। So let's take a polynomial, random polynomial, ठीक है। तो एज we know कि एक रैंडम पॉलिनोमियल का कैसा स्ट्रक्चर हो सकता है कि a n a x to the power n से हम एक पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये ज़ीरो, ओके। तो ये वाला जो पॉलिनोमियल है, आपको क्या करना पड़ेगा इस मेथड को यूज़ करने के लिए, first we need to be able to factorize this polynomial into its factors. So एकदम कम्प्लीटली फैक्टराइज होना चाहिए, तभी ये वाला मेथड आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। सो, हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, beta gamma dot dot dot, कोई जैसे डेल्टा ही पकड़ लो, बीच में और भी कोई रूट्स हो सकते हैं depending upon the number of roots. But यहाँ पे एक चीज़ हम लोगों ने मिस किया है, वो क्या है, that is we missed the leading coefficient. वो हमेशा लिखना चाहिए, because आप अगर लॉजिकली अगर आप देखें, अगर आप इन सबको अगर आप मल्टीप्लाई करें एक साथ, सो फाइनली जब x to the power n आएगा, सबके सामने सबका अपना अपना कोएफिशिएंट रहेगा, बट फाइनली अगर ए एन नहीं रहता तो स्टार्टिंग में बस x to the power n ही होता, which is not equal to this, right. तो वो होने के लिए we need to have a to the power n, ये हमेशा याद रखना चाहिए। और पहले भी मैंने बताया कि वो विएटाज फार्मूला जो हम लोगों ने पिछले कई जो दो वीडियोज़ हैं उनमें भी मैंने इसको यूज़ किया है, वहाँ पे भी आपको मैंने बताया था। सो, ये हमेशा ध्यान में रखना चाहिए अबाउट this leading coefficient, और ये यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। So this this was our step one basically, उसको फैक्टराइज करो, राइट। अब क्या करना है, यहाँ पे जो फैक्टर्स है without the negative sign obviously, यहाँ पे जो फैक्टर्स है उसको हम लोग एक, ये स्टेप टू है, उसको प्लॉट करने वाले हैं, कहाँ, on the number line, right. So ऐसे आप नंबर लाइन खींच लीजिए और उनको जैसा ऑर्डर में है, मतलब न्यूमेरिकल ऑर्डर में आप उनको अरेंज कर दीजिए। मैंने ऐसा अज्यूम कर लिया है कि वो इस ऑर्डर में है, that's why I written it this way. Logically आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि मतलब you need to see each and every root and place them in such a way on the number line obviously, right. So ये आपका हो गया। Now what you have to do, your step three would be कि आपको अब जानना पड़ेगा कि कहाँ पे कौन सा साइन आएगा। साइन, अब यहाँ पे साइन का क्या मतलब है, यानी कि हम लोग wavy curve method क्यों यूज़ करते हैं, ताकि हमें पता चले कि ये वाला जो पॉलिनोमियल हम लोग डील कर रहे हैं इसके साथ, इसका वैल्यू एक नंबर लाइन पे कैसे वैरी करेगा, राइट। I mean हम लोग तो हमेशा बता नहीं सकते ना, like for each and every point उसको, उस पॉइंट के वैल्यू को यहाँ पे डाल के हम लोग चेक नहीं कर सकते। Obviously that will be very tedious, बहुत टफ हो जाएगा। So we need to have a general idea कि उसका ग्राफ कैसा दिखेगा on a number line, depending upon कि हम कौन सा एक्स से इसको रिप्लेस कर रहे हैं। ऑब्वियसली जब हम लोग अल्फ़ा बीटा या गामा से रिप्लेस करेंगे ये क्या हो जाएंगे, ये ज़ीरो हो जाएंगे। Because क्यों, क्योंकि ये सब तो इनके रूट्स है। Like if you place it right over here, हम लोग देख सकते हैं कि अल्फ़ा माइनस अल्फ़ा या फिर बीटा माइनस बीटा इस पूरे चीज़ को ज़ीरो कर देता है। That's the whole thing. तो यहाँ पे भी सेम है। So what we need to, what we get to know from a wavy curve method कि नंबर लाइन के, नंबर लाइन के ऊपर जो भी वैल्यूज़ है उनको अगर हम लोग इस पॉलिनोमियल इनपुट करें तो वो उनका, उनका साइन क्या होगा, वो पॉजिटिव होंगे या नेगेटिव वैल्यूज देंगे या ज़ीरो होंगे या फिर नॉन नेगेटिव जिसको कहते हैं, right. So that's our main motive. So आपका स्टेप थ्री क्या होगा बेसिकली, ये आपने जो प्लॉट किया है उसके बिल्कुल राइट मोस्ट वाला जो पोर्शन है, बिल्कुल ये वाला एकदम लास्ट रूट आपने जो प्लॉट किया या फिर the largest root which you have plotted over here, उसके भी राइट साइड में ये वाले पोर्शन में आपको एक्सप्रेशन को पॉजिटिव पकड़ना होगा। पॉजिटिव नहीं, sorry, you need to consider it to be the sign of the leading coefficient. That is, अगर आपका ए एन जो है, यहाँ पे हमारा लीडिंग कोएफिशिएंट हम लोगों ने ए एन लिया है, किसी बुक्स में ए नॉट भी लेते हैं, वो डिपेंड करता है कन्वेंशन के ऊपर। सो ए एन जो है हमारा लीडिंग कोएफिशिएंट है, तो वो अगर पॉजिटिव है so on this side our sign will be positive, और अगर नेगेटिव है on this side our sign will be negative, that is the curve will face downwards basically. मतलब पॉजिटिव आपको कैसे आप उसको डिनोट कर सकते हैं, बेसिकली आप ऐसे वेव को दिखा सकते कि वो ऊपर से आ रहा है बिकॉज इट्स पॉजिटिव, और अगर नेगेटिव है तो नीचे से आ रहा है, ऐसे आप दिखा सकते हैं। Okay, this this is your general representation. अब wavy curve method में बेसिकली क्या होता है, कर्व के बिहेवियर को जानने के लिए ये वाला कर्व ऐसे ऊपर नीचे जाता रहता है। अब कब ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा वो आपको डिटरमाइन करना पड़ता है, और वो आप कैसे करेंगे वो मैं मैं, मैं अभी बताता हूँ। So this this was all this, मतलब यहीं पे आई मीन बेसिक चीज़ ख़त्म हो जाता है। अभी इसके बाद केस वर्क आने वाला है। बेसिकली क्या होता है कि अगर okay what we do is, इसको केस वर्क करने के लिए let us take an example कि uh, y is equal to suppose uh, 4 into x to the power minus 2 to the power 2 या फिर x to x minus 2 whole square ये into x minus 4 to the power 4, right? Okay, ठीक है। सो ऐसा हम लोगों ने एक रैंडम सा एक लिया है। सो सो या our first step is already done, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को इसको फैक्टराइज नहीं करना पड़ रहा है, राइट? सो सेकेंड स्टेप क्या था कि इन इन सारे uh, इन सारे रूट्स को यहाँ पे हम लोग प्लॉट करेंगे। So two three and four, right, हो गया। नाउ फिर मैंने क्या बताया था, बिल्कुल राइट साइड में इसका जो लीडिंग कोएफिशिएंट है उसका क्या साइन है, पॉजिटिव है, four greater than zero. So obviously इस साइड में पॉजिटिव होगा। और इसका इसके पीछे लॉजिक क्या है कि ये ये वाले साइड में लीडिंग कोएफिशिएंट का जो साइन है वही वाला क्यों होने वाला है, बिकॉज आप अगर लॉजिकली इसको एनालाइज करें, इसी में एनालाइज करते हैं, ये बिल्कुल ये बिल्कुल एक जनरल केस है, that's why I am saying कि ये वाले पोर्शन में क्या है, एक्स का वैल्यू कितना है, यहाँ पे जितने भी रूट्स है उनसे सबसे ज़्यादा है, right? So if you place that value of x right over here, तो उनसे अगर हम लोग अल्फा बीटा गामा या फिर डेल्टा कुछ भी माइनस माइनस करें, ये सारे वैल्यूज तो पॉजिटिव ही आने वाले हैं, राइट? सो अगर पॉजिटिव आएंगे so they can't really affect the sign. क्या अफेक्ट करेगा, ए एन का जो साइन है वो अफेक्ट करेगा। अगर ये पॉजिटिव हुआ तो पूरा चीज़ पॉजिटिव हो जाएगा on this part of the number line, और अगर ये नेगेटिव हुआ तो ये वाला पोर्शन नेगेटिव हो जाएगा। This is the basic logic, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। ओके ओके सो यहाँ पे ये वाला पोर्शन पॉजिटिव है तो ये यहाँ पे भी पॉजिटिव रहेगा, सो आपका कर्व ऐसा जाएगा। अब यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे मैंने नीचे क्यों किया, बिकॉज अगर हम लोग यहाँ पे फोर इनपुट करें तो ये पूरा चीज़ ज़ीरो हो जाएगा, राइट। सो जहाँ पे ज़ीरो होता है वहाँ पे ये वाला वेव जो है वो आके इस नंबर लाइन को टच या फिर इंटरसेक्ट करता है। टच कब करेगा? टच तब करेगा जब इस वाले रूट का जो फैक्टर है उसके ऊपर जो पावर है वो इवन हो। वाई? ध्यान से देखिए, अगर x, अगर x का वैल्यू फोर से ज़्यादा होता है तो x माइनस फोर का वैल्यू कितना होगा? Greater than zero obviously. But अगर x का वैल्यू फोर से कम होता है तो x माइनस फोर का वैल्यू लेस देन ज़ीरो होगा। बट क्योंकि यहाँ पे इवन पावर है या फिर इवन एक्सपोनेंट है तो इट रियली डजेंट मैटर, क्योंकि आप उसको फोर टाइम्स अपने आप से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर टाइम्स अगर आप नेगेटिव को मल्टीप्लाई करोगे अपने साथ वो तो पॉजिटिव ही बन जाएगा ना। So on this side of four, of this point four, यहाँ पे भी आपका जो वेव होगा वो पॉजिटिव होगा, right. And it reaches a high, फिर यहाँ पे ज़ीरो आके टच करेगा। ये एक जनरल बिहेवियर है वेव का, okay, this is how it behaves. बीच में कहीं पे एक मैक्सिमा रीच करेगा इन दोनों के बीच, फिर यहाँ पे आके थ्री पे ज़ीरो होगा। This is this is a rough behaviour. मैं यहाँ पे कोई स्केल मान के नहीं चल रहा हूँ कि यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव पे एग्जैक्टली ऐसा कुछ वैल्यू आएगा जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम होगा। हो सकता है, I am not saying it won't be like that, हो सकता है, बट ये बस एक रफ स्केच है। It is just for us to determine कि वेव का बिहेवियर कैसा है। हम लोग एग्जैक्ट वैल्यू के साथ काम नहीं कर रहे, okay okay so when we reach this point जहाँ पे थ्री है हम लोग का, अब यहाँ पे क्या है, अब अगर हम लोग देखें तो x का वैल्यू जब थ्री से ज़्यादा है तो x minus three obviously greater than zero है, और जब थ्री से कम है तो x minus three less than zero है। अब ऊपर का जो एक्सपोनेंट है वो क्या है, ऑड है। Now it will affect us, why? Because आप अगर माइनस को ऑड टाइम्स अपने आप से मल्टीप्लाई करोगे तो वो ऑब्वियसली नेगेटिव रहता है। सो, यहाँ पे नेगेटिव होगा, right. And again it is going to come and touch two, कि यहाँ पे भी ये ज़ीरो है। अगेन आप अगर इसके साथ एक्स माइनस फोर का केस रिलेट कर पाओगे, you will get to see कि यहाँ पे भी ये नेगेटिव होगा। वाई? क्योंकि ऊपर हम लोग का जो एक्सपोनेंट है वो इवन है। So you must always remember कि जब ऊपर का एक्सपोनेंट इवन होगा then this sign repeats, कोई भी साइन हो, नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो। और अगर ये वाला एक्सपोनेंट हम लोगों का ऑड है तो इंटरसेक्ट करेगा। बस ये मान के चलोगे तो पूरा wavy curve method बहुत ईजिली आप प्लॉट कर पाओगे, राइट। और आप डिफरेंट डिफरेंट केसेस से आप खुद भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, जैसे x into something, x into x minus one, mine x minus sixty one into कुछ भी, कुछ भी आप ऐसे कर सकते हो। एक्स, सिर्फ एक्स का मतलब क्या है कि एक्स माइनस ज़ीरो है वहाँ पे, या फिर अगर किसी यहाँ पे कोई ऐसा कोई टर्म है एक्स प्लस वन या फिर एक्स प्लस फोर्टीन, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि x minus of minus fourteen या फिर x minus of minus one, यानी प्लॉट पे आपको ज़ीरो के मतलब ऐसे आपको प्लॉट करना पड़ेगा कि ज़ीरो है because of x, x plus one के वजह से माइनस वन है, माइनस फोर्टीन है, वन है, टू है, थ्री है, कुछ भी, यहाँ पे सिक्सटी वन जो भी दिया हुआ है आपको वैसे आप प्लॉट करोगे। एंड <clears throat> जो भी रूट्स दिए हुए बस उनको लिखना है। यहाँ पे टू थ्री नहीं है, so you won't be writing this, क्योंकि अगर आप वो लिख दोगे ना आप कंफ्यूज हो जाओगे, because वहाँ पे तो कोई चेंज नहीं आ रहा है ना, यहाँ पे तो वो तो रूट्स नहीं है ना, so it really doesn't matter कि वहाँ पे मतलब, मतलब वहाँ पे साइन चेंज नहीं होने वाला है, जो भी साइन चेंज होगा that will be because of the roots, okay. और, uh, for negative numbers also it's going to be the same thing कि ऊपर का जो एक्सपोनेंट है उसके ऊपर मेनली डिपेंड करेगा बस। अगर एक्सपोनेंट सारे ऑड है so it will just go like a almost, it will almost look like a sine curve, मतलब ऑब्वियसली इक्वल ऊपर नीचे ऊपर नीचे नहीं है वो, because we are not dealing with scale और एनीथिंग, आप बस ऐसे जा सकते हो, बट ध्यान में रखना कि ऊपर कोई इवन, uh, एक्सपोनेंट ना हो, दैट्स ऑल। अगर इवन एक्सपोनेंट है तो ऐसे रिपीट होगा बस। सो ये था बेसिक्स। अब इसको हम, uh, रैशनल इनइक्वालिटी को सॉल्व करने में लगाएंगे, वो अब, अब हम लोग वो देखने वाले हैं। Solving, um, rational inequalities with the help of wavy curve method, right? Okay, so फिर से हम लोग अपना, आ, वो जनरल जो स्ट्रक्चर होता है पॉलिनोमियल का वो थोड़ा लिख लेंगे फॉर क्लैरिटी।
right, sorry x to the power zero लिख देते हैं, ठीक है, ओके फाइन। सो यहाँ पे दो चीज़, मतलब यहाँ से दो चीज़ ध्यान में रखना है कि n क्या है, n का पैरिटी क्या है, इवन है कि ऑड है, राइट। अगर हाँ n का पैरिटी क्या है, इवन है कि ऑड है, और ए नॉट का साइन क्या है, दैट इज पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ओके, ये दो ध्यान में रखना होगा। So there are two different cases, two different possibilities of n, two different possibilities of a naught. So two into two, four different possibilities कि एक वेवी कर्व कैसा दिखेगा, राइट। सो वो कैसे, वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो n कुछ भी हो सकता है, डजेंट मैटर। तो बेसिकली अगर n आपका इवन है और a naught is positive, then ending, पहले मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, हाँ, ये दो जो ब्रांच होंगे दोनों ऊपर की तरफ होंगे, दैट इज दोनों पॉजिटिव होंगे, मतलब एक्सट्रीम एंड्स पे एक दो तीन चार पाँच छः, सो या not necessarily six in every case but n number of points. So basically एकदम एक्सट्रीम एंड्स में जो भी आपके रूट्स रहेंगे उनके इसके राइट साइड में और इसके बिल्कुल लेफ्ट साइड में your value of this whole polynomial will be positive because a naught is positive. Okay, so इसको अप अप से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक केस है, this is case one. Case two, n को इवन ही रखते हैं, ए नॉट को नेगेटिव कर देते हैं, हम लोग का केस टू है। Let us take six points only. Okay, यहाँ पे डिफरेंस क्या होगा, बस यही वाला चीज़ उल्टा हो जाएगा, यानी ऐसे ऐसे ऐसे, यानी डाउन डाउन, दैट इज दोनों नेगेटिव होंगे, दोनों नेगेटिव होंगे, यानी एक्सट्रीम राइट और एक्सट्रीम लेफ्ट के जो रूट्स होंगे उनके भी राइट या फिर उनके भी लेफ्ट में हमारा जो पॉलिनोमियल है उसका वैल्यू नेगेटिव होगा because a naught is negative. ये हमारा केस टू हो गया। केस थ्री, अब क्योंकि एन इवन के सब केसेस हो चुके हैं और तो कोई पॉसिबल केसेस नहीं है, अब एन को ऑड बना देते हैं, ए नॉट को पॉजिटिव ले लेते हैं, that is our case three. अब ठीक है। अब मैंने क्या बोला था कि ए नॉट का जो साइन है, right, that is positive in this case, वही वाला साइन बिल्कुल राइट साइड में होने वाला, दैट इज सबसे बड़ा जो हम लोग का न्यूमेरिकली द ग्रेटेस्ट रूट जो रहेगा उसके भी राइट साइड में पॉलिनोमियल का वैल्यू वही पॉलिनोमियल के वैल्यू का साइन वही होगा जो हमारा लीडिंग कोएफिशिएंट का साइन होगा, राइट। सो यहाँ पे क्योंकि ये पॉजिटिव है, यहाँ पे भी वो पॉजिटिव ही रहेगा, और क्योंकि ऑड नंबर ऑफ केसेस है या फिर ऑड नंबर ऑफ रूट्स है, ये क्या होगा, ये होगा अप और ये होगा down. This is our difference. N odd और ए पॉजिटिव होने पर ये अप रहेगा, ये डाउन रहेगा। एन इवन और ए पॉजिटिव रहने पर, ये नॉट पॉजिटिव रहने पर दोनों साइड अप रहेंगे, ठीक है। और लास्ट केस एन ऑड है and a naught is negative, that is our case 4। वो कैसा होगा, दिस इज नेगेटिव, तो ये वाले साइड पे क्या होगा, नेगेटिव होगा, तो ऐसा ऐसा ऐसा। So this is down, this is up, right. So these are our 4 cases. अब बीच में वो मतलब इवन क्या कहते हैं, इवन कोएफिशिएंट हो ही सकता है। I have just taken a general case, okay. ऐसा नहीं है कि मतलब, uh, मतलब मैंने पहले जो बताया था कि x minus alpha x minus beta रहेगा तो ऊपर अगर किसी का, किसी का ऑड एक्सपोनेंट हो या किसी का इवन एक्सपोनेंट हो, वो, वो, वो उसी तरीके से बिहेव करेगा। That, that rule still follows. This one, यहाँ पे हम लोग का मेन फोकस है कि एंड्स में पॉलिनोमियल का वैल्यू कैसे वैरी करता है, वो हमारा फोकस था। So these are the cases. बीच में जो भी ऑपरेशन मैंने पहले बताया था वैसे ही होगा, you don't need to worry about that, okay. So this is how you can use, this is just a method, just another case work on how to use this in solving uh, rational inequalities, okay. अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल uh, सॉल्व करेंगे to clarify this even more. Simple example ले लेते हैं, and along with this example I am also going to instruct you on how to write a solution set basically, ठीक है, okay.
So these are our four problems that we are gonna use to understand this topic completely. Okay, तो बेसिकली solution set क्या है? Solution set is the set of points that satisfy uh, the given condition in a problem. Okay, ये ये ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। सो, हम लोग का फर्स्ट वाला सम हम लोग अभी आ, हमने जो जो भी अभी सीखा है उससे सॉल्व करेंगे। X minus one into x minus two greater than equal to zero. So basically what we need to find out कि the solution set of x, right, the solution set of x for which, or the values of x for which this thing is true, okay, this whole inequality is true, right? तो यहाँ पे what we do is, और इसको हम लोग inequality क्यों कहते हैं, डिफरेंस क्या है? Basically inequality is just the opposite of an equation. Equation में डायरेक्टली हम लोग बता देते हैं कि is equal to ये वैल्यू है और this side there there some some kind of what should I some kind of an expression, और इस साइड में कोई एक वैल्यू दिया हुआ रहता है। ये बिल्कुल बता दिया गया होता है कि ये दोनों इक्वल है एक दूसरे के साथ, तो इससे निकालो कि यहाँ पे अगर कोई वेरिएबल है उसका वैल्यू क्या रहेगा। बट यहाँ पे सिंस यहाँ पे एग्जैक्टली बताया नहीं गया है कि कौन कौन सा किसके साथ क्या इक्वल है, यहाँ पे बताया कि ग्रेटर देन इक्वल टू है, that's why there is no particular value of x, there is a set of values of x that will probably satisfy this condition out here. Okay, so हमने अभी तक जो सीखा है इसको पहले एक बार लिख लेते हैं सिंप्लिसिटी के लिए। ओके, ये वाले पोर्शन को अलग से देखो तो x minus one है और x minus two है। सो, इसको अल्फ़ा इमेजिन करो, इसको बीटा इमेजिन करो, तो अल्फ़ा बीटा यहाँ पे अगर हम लोग प्लॉट करेंगे तो क्या होगा, वन और टू मिल जाएंगे, राइट। अब बिल्कुल इस साइड मैंने क्या बोला था, हम लोग का ए नॉट यानी कि सामने जो भी लीडिंग कोएफिशिएंट है उसका जो साइन रहेगा वही यहाँ पे पॉलिनोमियल का भी साइन रहेगा, राइट, एक्सप्रेशन का भी साइन रहेगा। यहाँ पे हम लोगों का लीडिंग कोएफिशिएंट क्या है, वन प्लस वन है, राइट। तो यहाँ पे पॉजिटिव रहेगा, तो यहाँ पे पॉजिटिव है। अब x माइनस टू वाला जो एक्सप्रेशन है उसके ऊपर एक्सपोनेंट क्या है, वन है, that is odd, right. So कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम इसको ऐसे क्रॉस करेंगे, यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा, फिर हम लोग ऐसे उठाएंगे, यहाँ पे ज़ीरो होगा, वाई ज़ीरो, यहाँ पे वन बैठा हो तो हमें क्या मिलता है, ज़ीरो मिलता है, राइट। ऊपर ऐसे चला गया, क्यों चला गया, because यहाँ पे भी वन है, सो अगेन साइन चेंज हो जाएगा। और आप इसको मतलब वैल्यूज पुट करके भी देख सकते हो, टू के ऊपर कोई वैल्यू लगाओ three, so x minus two that is three minus two gives us one, three minus one gives us two, so three obviously positive है। अगर इन दोनों के बीच कोई वैल्यू लगाओ that is one point five suppose, तो x minus one that is one point five minus one zero point five और one point five minus two minus zero point five. तो यानी यहाँ पे जो भी वैल्यूज़ रहेंगे बीच में वो टू से कम रहेंगे और वन से ज़्यादा रहेंगे, राइट। सो वन से ज़्यादा रहेंगे तो एक्स माइनस वन पॉजिटिव होगा और टू से कम रहेंगे तो एक्स माइनस टू नेगेटिव होगा, तो इस वजह से पूरा प्रोडक्ट जो होगा वो नेगेटिव रहेगा। अब ये वाला जो हमारा जो कंडीशन है वो क्या क्या कौन सा कौन सा पोर्शन सेटिस्फाई कर रहे हैं, that is greater than zero and also equal to zero, right. वो ये वाला पोर्शन है, ये पॉजिटिव, और ये वाला पोर्शन है ये भी पॉजिटिव, और इक्वल टू ज़ीरो कौन सा पॉइंट्स सेटिस्फाई कर रहे हैं, सिर्फ वन एंड टू, वाई, क्योंकि यही तो रूट्स है उनके, राइट। सो हम लोग का सोल्यूशन सेट क्या, कैसे कैसे आप रिप्रेजेंट करोगे कि x बिलोंग्स टू, ये ये बिलोंग्स टू का साइन है, राइट, इसको बिलोंग्स टू कहते हैं। ये ये सेट थ्योरी में अब आ, भी आप पढ़ोगे, वहाँ पे ज़्यादा यूज़ होता है। सो यहाँ पे सोल्यूशन सेट क्योंकि एक सेट है तो हम लोग इसको ऐसे रिप्रेजेंट करें, x बिलोंग्स टू, इस साइड में तो ये नेगेटिव इन्फिनिटी तक चलता रहेगा ना, आप यहाँ पे ज़ीरो प्लेस करो, कोई भी नेगेटिव नंबर प्लेस करो, फिर भी ये पॉजिटिव ही देगा। So negative infinity to one closed interval union, union मतलब एंड जैसा, ठीक है, union closed interval two to positive infinity, right. ये ये वाले ब्रैकेट्स क्या कहते हैं, इनको ओपन इंटरवल कहते हैं। ओपन इंटरवल मतलब यहाँ पे जो भी लिखा हुआ रहेगा एकदम ओपन इंटरवल के बिल्कुल एडजेसेंट जो भी लिखा हुआ रहता है उस पॉइंट को बिना टच किए जस्ट उस पॉइंट के पहले तक ये वाला सोल्यूशन सेट वैलिड होता है। और क्योंकि ये इन्फिनिटी है, we can't touch infinity, right? So whenever there is infinity in question और in in this solution set, you are always suppose to put an open bracket on that side, okay? And since यहाँ पे बता दिया गया है कि ये इक्वल टू ज़ीरो भी इस सोल्यूशन सेट का पार्ट होगा, that's why one and two are included in this solution set. That's why we write it, this is known as closed interval, यानी inclusive, it includes the point exactly adjacent, written exactly adjacent to it, okay? यहाँ पे ये इंक्लूडेड है, राइट? सो इसलिए हम लोग ऐसे लिखते हैं। अगर ये इंक्लूडेड नहीं होता, दैट इज अगर ये ज़ीरो नहीं बताया गया था, तो you would have been we would have written it like this. तब चारों ओपन इंटरवल होते। ये तो ओपन इंटरवल क्यों है? क्योंकि यहाँ पे तो इन्फिनिटी है, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पे नेगेटिव। और ये ओपन इंटरवल क्यों है? Because one and two are not included. अगर ये इंक्लूड हो जाएंगे सोल्यूशन सेट में, फिर तो ये पूरा एक्सप्रेशन ज़ीरो ही बन जाएगा ना। But that isn't what the question wants us to find out. So उस हिसाब से आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा, ओके? सो ये हो गया आपका पहला question. Now using the same logic you can you would be able to do the second question. It's quite easy, so it's for you to do. आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा। I am moving on to the third one. So third वाले में क्या बताया गया है कि ओके नाउ ये दोनों क्वाड्रेटिक फॉर्म में है, सो वी शुड बी मतलब इसको और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई uh, करना चाहिए हमें, otherwise we won't be able to find out ना कि कहाँ पे we need to plot the points exactly. So इसको फैक्टराइज करो, क्या बनता है, इसको फैक्टराइज करो, ये आते हैं, right? These are easy factorization, you will be able to do that, right? So अब क्योंकि you have found all the मतलब क्योंकि आपने उसको फैक्टराइज कर लिया, सिंप्लीफाई कर लिया, नाउ की नाउ क्या, you go to the step two, that is plotting them. So plot them, one है, टू है, माइनस वन है, माइनस टू है, राइट? क्योंकि एक्स माइनस, आप यहाँ से माइनस ले लो माइनस टू रहेगा, यहाँ पे माइनस ले लो माइनस वन रहेगा, राइट? ओके, अब सबके ऊपर एक्सपोनेंट क्या है, ऑड है, so there is no necessity to repeat as I said in the first case, मतलब फर्स्ट में मैंने जो बताया था आपको, सिखाया था। सो बिल्कुल राइट साइड में क्या साइन है, यहाँ पे पॉजिटिव है तो यहाँ पे भी पॉजिटिव है, यहाँ पे तो ऑड है सारे, so we can just go smoothly, बिल्कुल ऐसे वेव करते करते आप जा सकते हो, And simultaneously we mark positive, negative, positive, negative, positive. Okay, sorry, ये और नीचे नहीं जाएगा, it will go on up, right? And if you observe one thing, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप इनको मल्टीप्लाई करते तो सबसे लीडिंग वाला जो, जो टर्म रहता that is वो x to the power four होता, and four is even, and सामने वाला जो लीडिंग कोएफिशिएंट है वो भी पॉजिटिव है। सो इफ़ यू ऑब्जर्व कि दोनों अप अप हैं, right, as I said in that case कि दोनों अप अप हैं, यानी ये सही है, आपने जो भी प्लॉट किया है वो सही है। So you can you can actually verify it like that. यहाँ ऊपर भी आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे हम लोग का क्या था, यहाँ पे हम लोग का लीडिंग कोएफिशिएंट क्या था, पॉजिटिव था, और यहाँ पे हम लोग का अगर हम लोग इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते तो ये एक्स स्क्वायर देता, and the n would have been even. So obviously even n and a positive a naught gives us what, an up up um, structure of the whole wavy curve uh, whatever we, we are plotting. Okay, so ये हो गया आपका प्लॉट। नाउ आपका कंडीशन क्या है कि less than equal to zero. Okay, so less than equal to zero में क्या रहेगा, ये नेगेटिव पोर्शंस रहेंगे and also the equal to zeros will be included. तो कहाँ कहाँ पे इक्वल टू जीरो हो रहा है, टू पे, वन पे, माइनस वन पे और माइनस टू पे। So what will be our solution set in this case, x belongs to closed interval minus two से closed interval minus one union closed interval one से क्लोज्ड इंटरवल टू। क्लोज्ड इंटरवल क्यों? क्योंकि these points are included, क्योंकि ये सोल्यूशन में वही हम लोग को चाहिए। So hence they are closed interval. और यहाँ पे तो हम लोगों को नेगेटिव uh, इन्फिनिटी या पॉजिटिव इन्फिनिटी सोल्यूशन सेट में लेना ही नहीं पड़ रहा है, right? So there is no necessity of putting open interval for that. So दोनों एंड्स में हम लोगों को फाइनाइट एक केस मिल गया जहाँ पे ये दोनों पॉइंट्स, ये सारे पॉइंट्स इंक्लूसिव है। So that's why all of them are closed interval. Okay, now moving on to the fourth one. Okay, um, let's go to the next page. 4, 2x, right, 2x plus 1 into x plus 2 minus 1 by x plus 1 greater than 0. Okay, ये भी एक केस है जो यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा सा डिफरेंट है और यहाँ से आपको काफ़ी मतलब कुछ और नया चीज़ सीखने को मिलने वाला है इस इस क्वेश्चन को सॉल्व करने पर। So what we are going to do is simply इसको जैसे आप लोग फ्रैक्शन सॉल्व करते हो वैसे आप इसको सॉल्व करोगे। So what I do is simply यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, right, plus one greater than zero. Okay, so इसको एक्सपैंड करते हैं, two x square plus x plus four x plus two, ये इसको, इसको ऐसा ही रहने देते हैं, ऐसा फैक्टराइज फॉर्म में ही रहने देते हैं, फिर सिंपल रहेगा। ऊपर वाले पोर्शन को देखते हैं क्या क्या बन जाता है। So two x square minus two x square, इसको, इसको काट दो, यहाँ पे प्लस फाइव एक्स अंदर, यहाँ से माइनस फाइव एक्स हो जाएगा तो minus three x minus two हो गया, राइट, और नीचे ये रहेगा। ओके, अब आप एक चीज़ यहाँ से देख सकते हो कि ऊपर से आप एक नेगेटिव साइन कॉमन ले सकते हो। Okay, so one more rule in case of inequalities is that अगर आपका ऐसा नेगेटिव साइन कॉमन जा रहा है, so you can multiply negative on both sides, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो है, ये ज़ीरो ही रहेगा, but one thing will change, that is ये वाला जो साइन था ये घूम जाएगा। अगर ये, अ, ग्रेटर देन इक्वल टू रहता तो भी लेस देन इक्वल टू हो जाता। This is the genuine rule, it's, it's a, it's a rule of the inequalities. और, अ, अगर आप मतलब लॉजिकली अगर आप वैल्यू प्लेस करके देखोगे इस, इस केस में, तो आपको पता चलेगा कि वाई दिस इज नीडेड, क्यों मतलब when you, when you multiply with another negative sign, why this needs to be inverted. Okay, values वैसे चेंज हो जाता है। सो यहाँ पे आप कैसे सॉल्व करोगे, how you are going to find out the solution set. तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, इसको this is the thing we are actually dealing with, rational inequalities. That is this, this can be actually written like this कि f x by g x, as if ऊपर एक पॉलिनोमियल है नीचे एक पॉलिनोमियल है, right, that is how we are dealing with it. So यहाँ पे आप क्या करोगे, you are going to plot all the roots you can see, that is on the, on the same number line. Okay, so ऊपर आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे क्या है, माइनस टू बाई थ्री होगा भाई। सी, इसको थ्री एक्स प्लस टू को आप ज़ीरो के साथ इक्वेट करो तो आपका एक्स का क्या वैल्यू आता है, minus two by three, right. तो माइनस टू बाई थ्री है, यहाँ से क्या मिलेगा, माइनस हाफ मिलेगा, यहाँ से माइनस टू मिलेगा और यहाँ से minus one. Okay, so minus one, minus two by three, minus two and minus half, या minus half, minus half is, uh, I mean half is less than 2 by 3 obviously, तो minus half is gonna be greater than 2 by 3. Okay, अब we are going to do the same thing जो wavy curve method में होता है, that is बिल्कुल राइट साइड में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मतलब दोनों का ऊपर का भी जो लीडिंग कोएफिशिएंट है वो भी पॉजिटिव है, नीचे का भी पॉजिटिव है। अगर किसी एक का नेगेटिव रहता तो हम लोग उसके साथ क्या करते, ऐसे नेगेटिव साइन मल्टीप्लाई कर देते, तो उस वजह से इनइक्वालिटी हमारा घूम जाता, right. So you to try to keep it positive to keep it simple basically, और कुछ नहीं। आप इसको नेगेटिव भी रख सकते थे, there is no not really much of problem with that. बस इससे क्या होता है कि सिंप्लीफाई हो जाता है, आपको लिखने में मतलब तकलीफ नहीं होती है, राइट। सो यहाँ पे दोनों पॉजिटिव, तो यहाँ पे भी पॉजिटिव होगा, so it's positive out here, okay. And if you if you really place values you will get to know कि क्यों ये पॉजिटिव है, राइट। ओके, और इनके सारे सारे जो फैक्टर्स हैं उनके ऊपर एक्सपोनेंट्स क्या हमारा ऑड है, that is 1 है, 1 इट इज़ ऑड। सो ऐसे सिंपली आप वेव की तरह ले जा सकते हो। ओके, नाउ यहाँ पे हम लोग कंडीशन क्या है कि लेस देन 0 है, तो इसको पहले मार्क कर लेते हैं, plus minus plus minus plus, और ये नेगेटिव बोला है मतलब लेस देन 0 चाहिए हमें, तो सिर्फ ये वाला पोर्शन और ये वाला portion. Now x belongs to open interval minus 2 to minus 1 union open interval minus 2 by 3 to minus half. Open interval क्यों? क्योंकि it's it said कि बस लेस देन 0 चाहिए, इक्वल टू 0 चाहिए ये तो नहीं पूछा है ना, और इन सब पॉइंट्स पे क्या होगा, इक्वल टू 0 होगा। So that's not what we need, that's not what we want. हमें बस जहाँ पे नेगेटिव है वही चाहिए। So that's why we want to put open interval. Now one more thing, अगर यही सेम प्रॉब्लम में आपको बताया जाता है कि इक्वल टू 0 भी है, तब what would you have done? क्या आप सब के सब पॉइंट्स पे क्लोज इंटरवल डाल देते? Would that would have been the correct solution? No. Why? Reason ये है कि अगर मतलब अगर आप अच्छे से देखें तो इस जगह पे अगर डिनोमिनेटर हमारा आ, किसी भी तरीके से ज़ीरो हो गया तो ये तो पूरा चीज़ तो अनडिफाइंड हो जाएगा ना। You should know that is when you divide something by zero it is undefined. So you need to ensure कि ये जो डिनोमिनेटर वाला हमारा जो एक्सप्रेशन है, हमारा जो पॉलिनोमियल है, वो किसी भी तरीके से ज़ीरो ना हो।
right? So for that अगर यहाँ पे इक्वल टू ज़ीरो दिया जाता, we need to ensure कि ये वाला पोर्शन कभी ज़ीरो ना हो, ऊपर वाला पोर्शन अगर ज़ीरो हो तो सिर्फ वही वाला केस हमें यहाँ पे इंक्लूड करना होगा सोल्यूशन सेट में। तो अगर यहाँ पे कहा जाता कि ये इक्वल टू ज़ीरो भी है, so then your solution set would have been क्या होता है, open interval minus two, Q minus two नीचे है, open interval minus one, minus one भी नीचे है, union closed interval minus two by three, क्यों? क्योंकि क्लोज्ड इंटर, क्योंकि माइनस टू बाई थ्री का केस ऊपर है, ये अगर ज़ीरो हो गया तो ये सच में, ये एक्सप्रेशन सच में ज़ीरो हो जाएगा। So that's why this is included, minus half open interval, y again half नीचे है इसलिए। So how to take care of that, जब भी ऐसे ऊपर नीचे दो एक्सप्रेशंस रहेंगे, what you need to do कि जहाँ पे भी ये ज़ीरोज अचीव कर रहे हैं, अगर वो वाला रूट ऊपर है, that is F x का अगर वो रूट है या न्यूमरेटर का अगर वो रूट है, उसको आप एक ब्लैक डॉट से ऐसे आप रिप्रेजेंट करो, और अगर वो डिनोमिनेटर के फैक्टर का कोई रूट है तब उसको आप एक हॉलो सर्कल से डिनोट करो, that is उस पॉइंट को आप एक हॉलो सर्कल दे दो, राइट। एंड इसको, इसको अगर आप एक मैग्नीफाई करोगे तो वो ऐसा दिखना चाहिए, as if it's causing a discontinuity. Why? Because at that point उस, इस एक्सप्रेशन का कोई वैल्यू नहीं है, because अगर डिनोमिनेटर ज़ीरो हो गया तो पूरा एक्सप्रेशन ही आपका अनडिफाइंड हो जाएगा, right? And that is not allowed. So it should be always be represented like this. Okay, you must take care of that. और अगर वहाँ पे सच में ये वाला एक्सप्रेशन ज़ीरो हो पा रहा है, that is our numerator is becoming zero, so then what we do is it looks like this कि एक फिल्ड अप एक होल ऐसा रहेगा। I mean not really a hole, it's, it's just a dot. You can probably call this a hole because it's a discontinuity. So ये आपको आप ध्यान में रख सकते हो। So when you actually follow this, तो क्या होता है जब आप फास्ट कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, you don't need to actually look at the expression all the time. You can rightly know from this plot only कि कहाँ पे हम, हम मतलब कहाँ पे we can't make this, uh, this wavy curve go zero. That is all in the cases of denominators, right? So ये आपको ध्यान में रखना होगा। This is the only extra thing which you get to know from this, this particular type of a sum. So whenever you have a denominator, you must take care of this. That's all. अगर आपका डिनोमिनेटर किसी भी तरीके से ज़ीरो नहीं है, that is often times what happens कि आपका जो डिनोमिनेटर है उसको आप, uh, you can't, factorize it. And which are those cases? In cases of imaginary roots, right? हम लोगों को तो इमेजिनरी रूट्स के बारे में पढ़ा ही है। So in those cases what happens कि ये वाला नीचे वाला जो डिनोमिनेटर रहता है वो कभी भी फैक्टराइज हो ही नहीं पा रहा है। दैट इज व्हाट हैपेंस कि वो कभी ज़ीरो टच ही नहीं करेगा। So in those cases you don't need to worry only. Okay, so then like whatever happens happens in the numerator. तब आप शायद डिनोमिनेटर को यूज़ भी नहीं करेंगे फॉर डिटरमाइनिंग कि एक्स कहाँ से कहाँ होना पड़ेगा। Okay, so we can keep that in mind. And जैसे जैसे आप प्रॉब्लम सॉल्व करोगे you will get to see different types, you will get to experience different methods of solving. And अब अब मतलब इट्स बेटर कि you practice different sums and get to know कि ये कहाँ पे कितना ज़्यादा यूज़ होने वाला है। अभी तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम लोग पढ़ रहे हैं उसमें यूज़ होगा, but later you will see कि इसका बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव यूजेस होते हैं कई जगह पे। You can use this to analyse certain sums to a certain extent, जो बहुत हेल्प करता है।